India VS England दूसरा टेस्ट मैच जिसमें सबसे इसमें जब इंडिया को 78 पर ऑल आउट कर दिया था इंग्लैंड ने, तो काफ़ी हद तक सूरत हाल या वो कहते हैं ना राइटिंग ऑन द वॉल बिल्कुल ऑब्वियस थी कि ये मैच किस डायरेक्शन में जा रहा है। फिर हमने देखा कि इंग्लैंड की टीम ने एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बैटिंग परफॉर्मेंस दी, उनके टॉप फोर ने स्कोर किया, रूट ने सेंचुरी की, मलान वापस आए उन्होंने सत्तर किया, हसीब हमीद ने सिक्सटी प्लस स्कोर किया, and we saw a good batting performance जो रेहान ने पिछले शो में भी बताया था कि इतनी इतनी consistent top order batting performance was is also rare आजकल के दिनों में। लेकिन फिर हमने ये देखा कि जब इंडिया की बैटिंग की बारी आई, जो चेतेश्वर पुजारा ने एक लंबी इनिंग्स खेली और लिटरली हमें नज़र आया कि ओके ये कोई ना कोई मैच की सूरत हाल या किसी ना किसी तरीके से खींच सकते हैं। जब उन्होंने दिन का इख्तिताम किया, I believe जब उनका दो सौ अठारह था फॉर टू प्रॉबेबली, राइट, और उसके बाद फिर हमने ये देखा कि जब मैच का आगाज़ हुआ उसके जो which have turned out to be the last day of the game, और उसमें फिर एकदम से इंडियन कोलैप्स हुआ and the match was won by England.
वो या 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 या
बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस परफॉर्मेंसेस थी बाय द इंग्लिश सीमर्स, लेकिन सवालिया निशान खड़े हुए इंडियन बैटिंग पर। और ये अब कोई अब की बात नहीं है रेहान, पिछले दोनों मैचेस को सामने रखते हुए, बल्कि विराट कोहली की जो रन ऑफ फॉर्म है उस पर तो ज़्यादा तनकीद इसलिए बनी, ऑब्वियसली he is Virat Kohli, उसे आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि इतनी लंबी स्ट्रीक हो उनकी without a ton, without a century.
या century या
तो विराट कोहली पे बहुत ज़्यादा सवालिया निशान उठे। आई बिलीव साथ साथ uh, ऋषभ पंत पे बहुत ज़्यादा बातें उठी। कोहली पे तो मैं इसलिए कोई बात ज़्यादा इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि आज आप तनकीद करेंगे कल वो दो सौ मार देगा, योर वर्ड्स एग्जैक्टली।
या या
लेकिन let's talk about Rishabh Pant.
अच्छा, ऋषभ पंत की बहुत इंटरेस्टिंग जो एक स्टैट है वो ये है कि Rishabh Pant when he plays in England या सीमिंग कंडीशंस में, तो अगर वो डिफेंड करे बॉल तो वो हर अट्ठाईस बॉलों बाद आउट होगा। तो अगर वो डिफेंड कर रहा है तो chances of him getting out is रफली अराउंड twenty eight twenty nine balls के ऊपर वो आउट हो रहा है। अब इंडिया में भी टेस्ट Cricket में जब पंत नए नए आए थे तो पंत से एक्सपेक्टेशन थी और पंत पे क्रिटिसिज्म भी ये था कि शॉटें बहुत मारता है या the way he gets out he look it's unbelievable कि उसने क्या शॉट मारी। लेकिन पंत के पास कोई ऑप्शन नहीं है, उसका defence is not good enough कि वो तीस बॉलें डिफेंड कर ले और वो तीस बॉलों में उसका पाँच छः स्कोर हो या you know he plays at long innings. His best form of defence is actually attack, which is a cliche in sport, but वो जिस तरह के उसका बैटिंग स्टांस है, जिस तरह वो खेलता है, अगर आपने उसे रन करवाने हैं तो उसको थोड़ा सा फ्रीडम आपको देना पड़ेगा। इन पिचेस के ऊपर आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि पंत जो है वो डिफेंड करता रहेगा, डिफेंड करता रहेगा and you know then he end up scoring runs. That's one thing. The other thing is जो आपने कोलैप्स की बात की, इंडिया की जो टेल ने इससे पिछले टेस्ट मैच में लॉर्ड्स वाले टेस्ट मैच के अंदर स्कोर किया था that is a one off that is yeah but that is a one off India's tail isn't great ठीक है?
<laughs> उसी ने जिताया था and वो जिताया था उन्होंने।
और उसके बाद सारों ने आ, सारे बात करना शुरू या बट this happens ना इन Cricket this happens के जिस तरह वेस्ट इंडीज जो पहला था उसमें रोच की जो इनिंग्स थी against Pakistan that also like a number eight scoring those many runs is not expected so India का collapse wasn't as surprising given that Pant खेल रहे थे पंत के नीचे जो बॉलर्स थे they are not basically Jadeja के अलावा they are not equipped के वो हर मैच के अंदर आके कंसिस्टेंटली स्कोर करेंगे।
But what a one off यार।
और जो सबसे मेजर इशू इंडिया फेस कर रहा है इस वक्त वो इंडिया फेस कर रहा है रहाने की form Rahane was the guy India जिसके ऊपर रिलाई करता था जब भी अवे टूर आता था रहाने पे रिलाई करते थे to get them those runs he is not in form आपका मैं हमेशा बात करता हूँ आपके वन ओपनर ओपनर्स और नंबर तीन जो है उनकी एवरेजेस मिड थर्टीज़ में भी हो तो कोई मसला नहीं उसकी वजह ये पूरी दुनिया में यही है।
लेकिन नंबर चार पाँच है आपके।
नंबर चार पाँच आपके जो मेन प्लेयर्स हैं because Kohli is out of form is not scoring as many runs तो रहाने पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है पर रहाने अपने पिछले अड़तालीस उनकी तकरीबन कोई इनिंग्स है जिसमें उनकी तीस तैंतीस की एवरेज है। जिससे आपको ये शो होता है कि अगर दो बंदे आपके मिडिल ऑर्डर में आउट ऑफ फॉर्म हो और आपकी बाकी टीम क्लिक कर भी रही हो तो that is a huge problem that is why test cricket में नंबर चार और नंबर पाँच जो हैं positions they should be your best batsman they score most of your runs तो because India के वो दोनों आउट ऑफ फॉर्म है इसलिए उन्होंने इस मैच में स्ट्रगल किया।
ठीक है।
That said India were bowled out for thirty odd in Australia and they ended up winning the series. They have enough resources कि उनके openers are actually doing really well. Sharma and Rahul आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि इतना अच्छा इंग्लैंड में करेंगे। Pujara is Pujara before the last test match wasn't in great form is back in form तो उनका टॉप थ्री तो कर रहा है अब उनका वहाँ
नहीं लेकिन पुजारा का भी जो आप कह रहे हैं कि wasn't in great form तो बल्कि रोहित शर्मा की एक स्टेटमेंट थी कि आप रन वाइज ठीक है आप कह सकते हैं कि वो रन नहीं ले रहे थे लेकिन वो उतनी बॉलें कंज्यूम कर रहे थे and he was doing his job.
exactly Exactly
और अगर और अगर वो टीम और उन्होंने कहा कि जी हमारे कभी भी ड्रेसिंग रूम में ये वाली बात नहीं हुई कि इसके आ, जो रिटर्न ऑन रन्स है वो कम है।
देखिए मैं मैंने पिछले मैच में एक ट्वीट भी की थी जिस पे काफ़ी तनकीद हुई थी वो ये थी कि पुजारा की जो इनिंग्स थी that set up the win for India उसकी वजह यह है कि जब पुजारा बैटिंग करने आया तो इंग्लैंड जो था वो स्ट्रॉन्ग पोजीशन में था लॉर्ड्स टेस्ट मैच के अंदर। पुजारा ने बेसिकली इतनी गेंदें खेलनी कि chances of England winning were reduced के ड्रॉ के ज़्यादा चांस हो गए। He played so many balls ठीक है? That's why did that allowed India तो कि जब उनकी टेल ने स्कोर किया तो India could then attack England when they were bowling because all those balls were consumed by Pujara and that's his job. That's why I'm saying India ka 1 2 3 is right now doing its job. It's the number 4 and 5 Kohli and Rahane who are the major issues for India right now. Even Pant की अगर आप बात करें जो मैंने आपको कहा अट्ठाईस बॉलों वाला अगर वो अपनी नॉर्मल गेम खेलता है if your number seven is scoring around thirty forty runs तो that's really useful specially batting with that tail because he has to attack he has no other option.
ठीक हो गया। अच्छा quickly let's just talk about this World Test Championship में इस वक्त पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ क्योंकि जो Test Series था अब तो I think percentage of points पर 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 रैंकिंग बनी है।
Yeah yeah yeah
क्योंकि पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ दोनों 50 परसेंट पॉइंट्स जीतने में कामयाब रहे थे। इस वक्त ये दोनों टीमें उनसे नीचे हैं क्योंकि इनका एक मैच रहता है।
draw वो वॉश आउट हो गया था तो they are thirty eight percent दोनों की।
एक वॉश आउट हुआ हुआ है thirty eight percent पर हुए हैं। So okay so do the math for us क्या सूरत हाल हो अगले मैच में ताकि Pakistan and West Indies remain on the top well Pakistan remain on the top
या I think no matter who wins अगर इंग्लैंड जीतता है या इंडिया जीतता है तो this would be the fourth test in the series उनकी फिफ्टी परसेंट ही होगी उससे ज़्यादा तो हो नहीं सकती। तो Pakistan and West Indies will still be the top two along with these two one of these two teams. If it's a draw then it's great for Pakistan.
then it's that will be brilliant for Pakistan. So so I think कि मैं मेरा ये सवाल पूछने का मकसद ये था कि जहाँ पाकिस्तान ने जब दूसरा टेस्ट मैच जीता था ना ये प्रॉब्ली मैं टॉपिक से हट के बात कर रहा हूँ लेकिन जहाँ पाकिस्तान ने दूसरा टेस्ट मैच जीता था तो रेहान मुझे वो पहले टेस्ट मैच की लॉस और भी ज़्यादा थी इस बात पे कि this was a golden opportunity
I think वो जो पहला टेस्ट मैच है I I looked at it again and उसमें अगेन आप आपकी टीम ने ऑलमोस्ट 170 डिफेंड किया। Pakistan should be really happy with the bowling effort specially of the fast bowlers. I think Abbas ने एक एंड कंट्रोल किया, Shaheen bowled well, Hasan bowled well, Faheem bowled well. उसमें Yasir was a question mark, लेकिन uh, वो आपको बैटिंग अपनी सॉर्ट आउट करनी थी जो सेकंड मैच मैच में जैसे ही आपकी बैटिंग सॉर्ट आउट हुई तो you had आपके इस वक्त पाकिस्तान इज़ लकी के बहुत देर बाद आपको ये पता है कि आप ट्वेंटी विकेट्स ले सकते हैं।
ठीक हो गया। ठीक है।